बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलजिब्रा से चलती प्रोग्रामिंग और प्रोग्रामिंग से चलता हर कंप्यूटर और मोबाइल, काफ़ी के बीच मिंबर, बागात, यूनिवर्सिटी और ऑब्जर्वेटरी में क्या चीज़ मुश्तरक है? लियोनार्डो डिवेंच और फिबोनाची को परवाज और नंबर्स का ख्याल कहाँ से आया? ये सब इस पुरकशिश मुस्लिम तहजीब की करामात है जिस वक्त यूरोप तारीकी में डूबा हुआ था तो मुसलमान साइंसी और सकाफती दरियाफ्त के रोशन बाब तहरीर कर रहे थे। इससे कता नज़र कि अब यूरोप मुसलमानों से साइंसी लिहाज से बहुत आगे निकल चुका है, लेकिन वो मुसलमान ही हैं जिनकी ईजादात को इस्तेमाल करके जदीद दौर की बुनियाद रखी गई। अगर मुस्लिम ईजादात ना होती तो इतनी तरक्की कभी भी मुमकिन नहीं थी। अपनी इस वीडियो में हम आपको चंद मुस्लिम साइंसदानों की अहम ईजादात के बारे में बताएंगे जिन्होंने जदीद दौर की बुनियाद रखी और दुनिया बदल के रख दी। इन ईजादात के बगैर अब मॉडर्न दुनिया का तसव्वुर करना बहुत ही मुश्किल नजर आता है। नाजरीन, इससे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर अमेजिंग वीडियो बर वक्त मिल सके। नंबर एक, कॉफी। क्या आपको मालूम है कि कॉफी जो आज दुनिया के मकबूल तरीन मशरूबात में से एक है, दर हकीकत मुसलमानों की ईजाद है और ये किसी बहुत बड़े साइंसदान का नहीं बल्कि एक आम से मुसलमान का कारनामा है जो अपने जानवरों को चरा रहा था और इसे एक नए तर्ज की बेरी का फल मिला जिसको उबालने के बाद दुनिया में पहली बार कॉफी तैयार की गई। इस मशरूब की तैयारी का ये पहला रिकॉर्ड है, जिसके बाद ये बीज इथियोपिया से यमन पहुंचा, जहां सूफी बुजुर्ग अहम मौकों पर इसे पीकर पूरी रात जागते थे। पंद्रहवीं सदी के इख्तिताम तक ये मशरूब मक्का और तुर्की से होता हुआ सोलह सौ पैंतालीस में यूरोपीय शहर वीनस पहुंचा, जहां से ये दीगर यूरोपीय ममालिक तक पहुंचा और आज ये पूरी दुनिया में मशहूर है और हर दूसरा साइंटिस्ट इसे पीकर अपना दिमाग रोशन करना पसंद करता है। और ये भी याद रखें, लंदन में पहला कॉफी हाउस एक तुर्क मुसलमान शख्स ने ही ओपन किया था। नंबर दो, कैमरा। कदीम यूनानियों का ख्याल था कि हमारी आंखें किसी लेजर की तरह शुआएं खारिज करती हैं जिसके बायस हम देख पाते हैं। ताहम जिस शख्स ने सबसे पहले ये जाना कि रोशनी आंखों से निकलती नहीं बल्कि आंखों में दाखिल होती है, वो एक मुसलमान साइंटिस्ट था। दसवीं सदी के मुस्लिम साइंसदान ibn al haytham थे और इसी कंसेप्ट को देखते हुए उन्होंने दुनिया का पहला पिन होल कैमरा ईजाद किया और पहली लैब भी तश्कील दी। और आज कैमरे की जो मॉडर्न शक्ल है वो उन्हीं के कैमरे को प्रोग्रेस करके डेवलप करके बनाई गई है। आज हमें मॉडर्न कैमरास नजर आते हैं वो उन्हीं के कैमरे को डेवलप करके रीडिजाइन करके ईजाद किए गए हैं। और आज हमें मॉडर्न कैमरास नजर आते हैं वो उसी पहले कैमरे की मरहून मिन्नत है जो Muslim Scientist ibn al haytham ने ईजाद किया था। नंबर तीन, पैराशूट। राइट ब्रदर से लगभग एक साल पहले मुस्लिम मौसीकार, इंजीनियर, शायर अब्बास इब्न फ्रांस ने एक उड़न मशीन की तैयारी की मुतअद्दिद कोशिशें की। आठ सौ बावन ईस्वी में इसने कुर्तुबा की अजीम मस्जिद के मीनार से एक ढीले लबाद और लकड़ी के परों के साथ छलांग लगाई। उसे तवक्को थी कि वो एक परिंदे की तरह हवा में उड़ सकेगा, मगर वो नाकाम रहा। मगर इस लबादे ने नीचे गिरने की रफ्तार कम कर दी और इस तरह दुनिया का पहला पैराशूट वजूद में आया। बाद में सत्तर साल की उम्र में इसने रेशम और उकाब के परों से एक मशीन तैयार करके फिर से बाहर से छलांग लगाई और दस मिनट तक कामयाबी से हवा में उड़ता रहा। ताहम उतरते ही उसकी मशीन क्रैश हो गई और इसका नतीजा दुरुस्त था। अपने डिवाइस में दम ना लगाने की वजह से लैंडिंग खराब हुई और इसने इसका नतीजा ये निकाला कि उसके डिवाइस की लैंडिंग दुरुस्त नहीं थी, इसी वजह से उसकी डिवाइस खराब हुई। लेकिन इसी कंसेप्ट को मद्देनजर रखते हुए पैराशूट ईजाद हुए और आज पूरी दुनिया में पैराशूट इस्तेमाल किए जाते हैं। नंबर चार, साबुन। नहाना धोना मुसलमानों की मजहबी जरूरत है और यही वजह है उन्होंने आज के दौर में इस्तेमाल होने वाला साबुन अपने दौरे अरूज में ईजाद किया। कदीम मिस्र और रोम में साबुन जैसी कोई चीज इस्तेमाल नहीं होती थी। ये मुसलमान ही थे जिन्होंने सब्जियों के तेल और सोडियम हाइड्रोक्साइड के इम्तजाज से मुख्तलिफ खुशबुआत का इस्तेमाल किया। यहाँ तक कि शैम्पू भी इंग्लैंड में एक मुसलमान ने सत्रह सौ उनसठ में ईजाद किया। नंबर पाँच, मशीनें। शाफ्ट एक ऐसी डिवाइस है जिसको जदीद अहद में मशीनरी की रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। सारी मशीनें इसी शाफ्ट की बुनियाद पर बनती हैं और इंसानी तारीख की अहम तरीन मैकेनिकल ईजादात में से एक और मैकेनिकल ईजादात में से एक मुसलमान इंजीनियर अल जराजी ने इसी शाफ्ट के जरिए पानी को कुएं की तह से निकालकर आबपाशी का इस्तेमाल किया। बारह सौ छह में इनकी किताब से साबित होता है हत्ता के पिस्टन और वॉल्व्स भी इन्होंने ही ईजाद किए और यही वजह है कि इनको रोबोट्स का बानी भी करार दिया जाता है। दुनिया में जितने रोबोट्स बनते हैं, जितनी मशीनें बनती हैं, वो इसी मुसलमान साइंसदान की मरहून मिन्नत समझी जाती हैं। नंबर छह, लिबास। कपड़ों की दो तहों के दरमियान किसी मटेरियल की तह बिछाने या ज़रा बख्तर को नई शक्ल देने के बारे में वाज़ेह नहीं कि ये मुसलमानों ने कब ईजाद किया या इसे हिंदुस्तान या चीन से दरामद किया, मगर ये वाज़ेह है कि मगरिब में सलीबी जंगों के बाद इसमें हिस्सा लेने वाले जंगजुओं के जरिए ये लिबास मगरिब में पहुंचा, जिसे मुसलमान इस्तेमाल करते थे। बाद में फिर मगरिब वालों ने भी मुसलमान को देखा देखी इस लिबास को इस्तेमाल करना शुरू किया। नंबर सात, अलजिब्रा। Muslim Scientist की मरहून मिन्नत है। पहली बार कागज पर एक मुस्लिम रियाजीदान अल खवारज़मी और अल किंदी ने आठ सौ पच्चीस में नंबर्स का कागज पर इस्तेमाल करना शुरू किया। अलजिब्रा का नाम भी अल खवारज़मी की किताब अलजिबर के नाम पर ही रखा गया, जो ताहाल इस्तेमाल हो रहा है। जदीद दौर में प्रोग्रामिंग जिस पर सारी कंप्यूटर डिवाइसेस बनती हैं, वो इसी अलजिब्रा की मरहून मिन्नत ही है। मुस्लिम रियाजीदानों का काम तीन सौ साल बाद अतालवी माहिर फिबोनाची ने यूरोप में भी पहुंचाया। इस तरह तकोन और एल्गोरिदम की थ्योरी भी मुसलमान साइंसदानों ने ही सामने लाई थी और यहीं से प्रोग्रामिंग चली। अगर ये ईजाद ना होती तो आपको ना कोई कंप्यूटर नजर आता, ना कोई मोबाइल फोन नजर आता और ना ही कोई ऐसी मैकेनिकल डिवाइस। ये मुसलमान ही थे, क्योंकि याद रखें ये सारी डिवाइसेस प्रोग्रामिंग और एल्गोरिदम की बुनियाद पर ही चलती हैं। नंबर आठ, सर्जिकल आलात। जदीद अहद में मुतअद्दिद सर्जिकल आलात की बुनियाद दसवीं सदी के मुस्लिम सर्जन अल ज़ाहरी ने रखी। इनकी नश्तर, कीनिया और दीगर दो सौ आलात की अहमियत को आज के अहद में सर्जन भी मानते हैं। इसके अलावा उन्होंने जख्मों को टांके लगाने वाला ऐसा धागा भी तैयार किया जो कुदरती तौर पर जिस्म से अलग हो जाता था, जबकि उन्होंने कैप्सूल भी ईजाद किया।
इस तरह तेरहवीं सदी में एक और मुस्लिम डॉक्टर माहिर इब्न नफीस ने दौरान खून की वजाहत की और ये सारी वजाहतें आज भी इस्तेमाल हो रही हैं और जदीद सर्जिकल दुनिया इसी पर चलती आ रही है। नंबर नौ, हवाई चक्की या विंड मिल। विंड मिल को एक ईरानी खलीफा ने सातवीं सदी में ईजाद किया, जिसे मकई की फसल के लिए हसूल के दौरान इस्तेमाल किया जाता था और यूरोप में ये चीज 500 साल बाद देखने में आई और आज भी पूरी दुनिया में हवाई चक्की और विंड मिल इस्तेमाल होती है। नंबर नौ, फाउंटेन पेन। पहला फाउंटेन पेन नौ सौ तिरपन में एक मिस्री सुल्तान ने ईजाद किया, क्योंकि वो ऐसा कलम चाहता था जिसके दाग इसके हाथों या कपड़ों पर ना लग सके। इसी तकोदू में फाउंटेन पेन ईजाद किया। इस कलम में मौजूद कलमों की तरह स्याही अंदर जखीरा होती थी और निब के जरिए इसे इस्तेमाल के लिए लिखा जा सकता था। नंबर दस, थ्री कोर्स फूड। अली इब्ने नफी, जिन्हें ज़रियाब के नाम से भी जाना जाता है, नौवीं सदी में थ्री कोर्स खाने यानी पहले सूप और इसके बाद मरकजी पकवान, मछली या गोश्त और फिर मीठे का तसव्वुर पेश किया। इसके अलावा उन्होंने शीशे और क्रिस्टल ग्लास भी ईजाद किए। जो जदीद दौर में भी जो खाने उन्होंने उस सदी में इस्तेमाल किए आज भी इस्तेमाल होते हैं। नंबर ग्यारह, कलीन। कलीन भी इस्लामी माहरीन की जदीद तरीन सिलाई की तकनीक की ईजाद थी, जिसके जरिए इन पर इंतहाई दीदा ज़ेब नक्शो निगार उबारे जाते और वहाँ से ही ये यूरोपीय ममालिक तक पहुँचे और आज भी ये पूरी दुनिया में इस्तेमाल होते हैं। नंबर बारह, चेक। जदीद अहद में चेक की बुनियाद अरबी सक से निकली है, यानी एक ऐसा तहरीरी वादा जिसमें अशिया की डिलीवरी पर रकम का वादा किया जाता था। मुस्लिम कारोबारी चीन में चेक कैश करा सकता था, जिसके लिए बैंक बगदाद में भी काम करता था और आज पूरी दुनिया में चेक्स इस्तेमाल होते हैं। बहरहाल मुस्लिम सूद से बेताल्लुक रहे हैं, लेकिन चेक मुस्लिम्स की ही ईजाद है। नंबर तेरह, जमीन के गोल होने का तसव्वुर ज़माना कबल मसीह में कदीम यूनानी साइंसदानों में भी आम था, लेकिन नौवीं सदी में मुतअद्दिद मुस्लिम स्कॉलर्स ने बाकायदा तौर पर इस नजरिए को मुस्लिम दुनिया में गैलीलियो से 500 साल पहले आम कर दिया था। जमीन के गोल होने के बारे में मुस्लिम माहरीन का हिसाब इतना दुरुस्त था कि नौवीं सदी में भी इन्हें बता दिया गया था कि वो चालीस हजार से जायद किलोमीटर पर फैला हुआ है, जो कि मौजूदा हिसाबात से सिर्फ 200 किलोमीटर ही कम है, यानी ये तकरीबन तकरीबन ठीक था। नंबर चौदह, बारूद। अगरचे चीनियों ने सल्फर गन पाउडर ईजाद किया, इसे आतिशबाजी के लिए इस्तेमाल करते थे, मगर ये मुसलमान थे जिन्होंने इसमें पोटाशियम नाइट्रेट शामिल करके इसे फौरी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। मुसलमानों की इस ईजाद ने सलीबी जंगों में ईसाई अफवाज को खौफज़दा कर दिया था, जबकि पंद्रहवीं सदी में मुसलमानों ने रॉकेट ईजाद किया और टॉरपेड भी ईजाद किया, जिससे वो दुश्मनों के बहरी जहाजों को निशाना बनाते थे। तो नाज़रीन, ये थे चंद मुसलमानों की साइंसी ईजादात जो आज भी जदीद दौर की तरक्की में अपना किरदार अदा करती है, हत्ता कि पूरी दुनिया में आज भी ये ईजादात इस्तेमाल होती हैं। आप इन ईजादात के बारे में जो भी राय रखते हैं हमें कमेंट में जरूर आगाह करें।